पोस्ट का महिना हो और बरसात की बून अगर धर्ती पर उगे हुए इन पेडों पर गिरती है तो वो किसी अम्रत से कम नहीं है जीहा नमस्कार आप देख रहे हैं दे पिपल वैस में आपके साथ होम परकास सो देए सर्द की तेज ठिटिरण हवाएं किसानों के लिए और फसल के लिए एक परकार से अभिसाप है लेकिन जब पोस के महिने में बारस की बुंदे इन फसलों के उपर गिरती है तो वो किसी अम्रत से कम नहीं है जीहा बात करते हैं सर्द हवाओं की और साथ में पिछले कुछ दिनों से राजस्तान में हो रही हलकी बारस यानि यूँ कहें कि राजस्तान में हो रही माउट ये माउट पसलों के लिए किसी अम्रत से कम नहीं है जिस परकार आप देख सकते हैं कि मेरे पीछे जो फसल है और जो फसल के उपर सरसों की फसल है याँपर और फसल के उपर जो पीले फूल आपको नजर आ रहे हैं ये खेत की सोबा अलग से ही बढ़ा रहे हैं जिस परकार ये कहें कि बरसाथ का दिन यानि माउट हो और वो फसल एक परकार से लेहाती हुई नजर आती है किसानों के लिए माउट एक परकार से फसलों के लिए अमरित और वर्दान के रूप में माउट गिरती है तो कहीं न कहीं किसानों के चेरे खुशी से जूम उड़त वहीं बात करें राजस्तान में जिस प्रकार का मोसम हो रहा है तेज ठीटूरन बरी हवाएं चल रही है और इन हवाओं में किसान रात के समय में भी अपने खेतों में अपनी फसल को आवरा जानवरों से बचाने के लिए इस ठीटूरन बरी रात में खेतों में काम कर रहे हैं तो ये एक बहुत ही बड़ा किसानों के लिए दुख बरी कानी है कि इन तेज ठीटूर हावाँं में किसान किस परकार अपनी फसल को बचाने की कवायिद करता है उनको पाने देता है, फसलों को पाने देता है वहीं दूसरी बात करें कि जो मौट हो रही है ये एक परकार से वर्दान बनके किसानों के लिए आई है लेकिर राजस्तान के कही जगों पर जिस परकार से ओलावरष्टी हुई है कहीं ना कहीं ओलावरष्टी के कारण किसानों के चहरे पर जो चिंता की लकिरे हैं वो साप नजर आ रही है और जिस परकार हम आपको दिका रहे हैं, अब ही हम ओन इस्पोट खेत में हैं और जिस परकार आप देख सकते हैं मेरे पीछे, जिस परकार खेतों में फसल लहरा रही है ये किसानों के लिए बहुती सुकदपूर्ण समय है कि उस समय जब फसल के उपर धिरे धिरे फूल आने प्रारंब हो जाते हैं तो किसानों के लिए ये फसल चाहिए वो किसी भी परकार की चाहिए वो जो हो गें हो चना हो या इसके अलाव हम कह सकते हैं तिलहन कोई भी पसल हो वो पसल किसानों के लिए अपने एक बच्चे से भी ज़्यादा सवरूप परदान करने वाली होती है कैमरा परसन सद्दाम के साथ ओम परकार सौदरी दा पिपल वोईस राजस्तान कि अपने परसन सबस्दान करने वोईस्तान